नमस्कार दोस्तों, मैं मिसेस स्वाति वर्मा आपका अपने इस चैनल ayurveda immortals में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम चर्चा करेंगे निर्गुण्डी। जी हाँ, यह विशेष प्लांट है निर्गुण्डी। निर्गुण्डी जिसका कि संस्कृत में नाम है शेफाली, इंग्लिश में Chinese chaste tree और इसका साइंटिफिक नेम है vitex negundo. इसके गुणधर्म की बात करें तो यह लघु, वृक्ष, तिक्त, कटु, कषाय, वातहर होता है। जिन लोगों को सिर दर्द होता है या जॉइंट पेन बना रहता है, उनके लिए इसके जो पत्ते रहते हैं उनको गर्म करके बांध लें और साथ ही साथ काढ़ा बनाकर बफारा लें। यदि कफ के कारण फीवर आ रहा है तो पत्तों का रस या काढ़ा बनाकर उसमें छोटी पीपली का चूर्ण मिलाकर लें। यदि गले में गठाने आ गई हैं उसके लिए निर्गुण्डी के पत्तों को पीसकर इनकी टिकिया बना लें और गठाने वाले स्थान पर बांधें। जो प्रेग्नेंट लेडीज़ रहती हैं उनके गर्भाशय में यदि कोई विकार है तो उसके लिए निर्गुण्डी के पत्तों का काढ़ा बनाकर पिलाएं। यदि जॉइंट पेन के कारण फीवर आ रहा है तो पत्ते, Google, सफ़ेद सरसों, नीम के पत्ते, राल, इन सबको समान मात्रा में कूट पीस कर पाउडर बना लें और इसके द्वारा हवन करें, बहुत लाभ मिलेगा। आपका यदि बहरापन है, कानों में सीटी बजती है या कानों में इन्फेक्शन है या कान बहते हों, उस सब के लिए पत्तों का काढ़ा बना लें और उसका हंड्रेड एम एल लें और इसको चार सौ एम एल तिल के तेल में मिला लें। साथ ही साथ इसके जो फल हैं उसका रस करीब टू के जी लें और इन सबको धीमी आंच पर पकने दें। जब तेल शेष रह जाए तो बॉटल में भरकर रख लें और समय समय पर इसे कान में टपकाते रहें, आपकी सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। हाँ, एक चीज़ का ध्यान रखें, जब ये प्रयोग कर रहे हो तो कान में पानी ना लगने दें। यदि बच्चों को दांत निकलते समय हरे पीले दस्त हो रहे हों तो श्वेत निर्गुण्डी की जड़ जो पूर्व दिशा की ओर बढ़ रही हो, ग्रो कर रही हो, उसे पूरी शुद्धता के साथ, पवित्रता के साथ निकाल कर लाएं और बच्चे के गले में बांध दें तो जो दांत निकलते समय परेशानियां हो रही हैं वे सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। यदि इंटेस्टाइन में कोई प्रॉब्लम है तो निर्गुण्डी की जड़ को चौबीस घंटे पानी में भिगो कर रख दें और फिर छान कर उस पानी को पी लें। इन्फेक्शन जो भी कुछ है वो दूर हो जाएगा। जी हाँ, अनोखी जानकारियाँ, बहुत ही अनोखी और बहुत ही असरकारी। जी हाँ, तो इस तरह की जानकारियों को हासिल करते रहने के लिए चैनल पर बने रहना पड़ेगा। इसके लिए आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा, नोटिफिकेशन को ऑन, और साथ ही साथ चैनल को लाइक, कमेंट्स और शेयर भी कीजिए। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में फिर नई और अनोखी जानकारियों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।